Hello my dear students, welcome करता हूं मैं Bharat Panchal और Chemistry Guruji अगेन आप सबका एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो में। तो आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं p block elements की। p block elements की 30 मिनट्स रिवीजन करेंगे। आगे बढ़ने से पहले बता दूं यार, पी ब्लॉक हमारा सबसे लेंथी चैप्टर है, तो पूरे चैप्टर को 30 मिनट्स में करना प्रैक्टिकली इम्पॉसिबल था, मतलब बहुत सारे टॉपिक हमें छोड़ने पड़ते तभी हम कर पाते। तो मैंने सोचा कि यार ग्रुप वाइज कर लेते हैं, पहले ग्रुप 15 फिर ग्रुप 16, जितना शॉर्ट टाइम में हो सकता है वो हम लोग करेंगे। और बहुत बढ़िया ये वीडियो रहने वाली है। और इस लेक्चर के नोट्स आपको मिल जाएंगे Telegram Channel जो कि Bharat Panchal sir के नाम से है, उसे आप लोग जरूर ज्वाइन कर लीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं p block elements के बारे में। देखिए पीरियोडिक टेबल आप सबने देखी है ना, जो सबसे लेफ्ट में होता है वो एस ब्लॉक होता है, मिड में आपका डी ब्लॉक होता है, नीचे आपका एफ ब्लॉक होता है। राइट मोस्ट जो एरिया होता है पीरियोडिक टेबल का वो पी ब्लॉक ने ऑक्यूपाई कर रखा है। p block elements किसे कहते हैं? In which last electron enters in p orbital. P orbital कहाँ से कहाँ तक होता है? ग्रुप 13 से ग्रुप 18 तक होता है। देखिए अगर आप पीरियोडिक टेबल को देखते हो तो कुछ इस तरह से आप लोगों को पीरियोडिक टेबल नजर आती है, है ना, कुछ इस तरह से आप लोगों की पीरियोडिक टेबल रहेगी ये, हम्म, कुछ इस तरह से। अब पीरियोडिक टेबल में ये जो है ये पी ब्लॉक है, राइट मोस्ट जो एरिया है ये किसका है भैया? पी ब्लॉक का है। पी ब्लॉक में कहाँ से कहाँ तक होता है? ग्रुप 13 से लेकर ग्रुप, अ, 18 तक होता है। अ, और अगर मैं जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की बात करूं, p block elements की जो जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होती है वो होती है N S two N P one two six होती है। अब सबसे पहले हम लोग ग्रुप 15 एलिमेंट्स की बात करेंगे। ग्रुप 15 एलिमेंट्स को हम लोग क्या बोलते हैं? नाइट्रोजन बोल, नाइट्रोजन फैमिली बोलते हैं, या फिर इनका दूसरा नाम होता है pnictogens. Pnictogens means which have suffocating odour. Group 15 को याद कैसे कर सकते हैं? नाना पाटेकर, ऐश्वर्या, सब बिंदास। बाकी इसको याद करने के बहुत सारे ट्रिक हैं, ट्रिक है, लाइक मेरी पर्सनल फेवरेट है नच, प्रंजल, असी, सब बेता। प्रंजल याद है ना, प्रंजल दैया, बालम थानेदार चलावे जिप्सी, वो वाली बात है। बाकी आप लोगों को कौन सी ट्रिक आती है आप लोग कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। N is known as nitrogen, P को फॉस्फोरस बोलते हैं, A S is arsenic, S B is antimony, B I is known as bismuth. Atomic number की बात करूँ तो नाइट्रोजन का एटॉमिक नंबर 7 होता है, then 8, 18, 18, 32, ये वाला गैप होता है। जब आप इनकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखते हो तो इनकी वैलेंस शेल कॉन्फ़िगरेशन बनती है two S two two P three, three S two three P three, four S two four P three, five S two five P three, six S two six P three. अगर यहाँ से आप इनकी जनरल कॉन्फ़िगरेशन करना चाहो तो आपको दिखाई दे रहा है कि सबके एस में इलेक्ट्रॉन जा रहा है, सबके पी में इलेक्ट्रॉन जा रहा है, तो जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगी N S two N P three. अब देखिए इसमें जो, अ, एक सिंपल सी बात मैं बता रहा हूँ कि जो मेटेलिक करैक्टर होता है ना वो डाउन द ग्रुप बढ़ता है, डाउन द ग्रुप जाते हुए मेटेलिक करैक्टर बढ़ता है। तो क्या होगा बेटा जी, इनिशियल जो एलिमेंट्स होते हैं वो नॉन मेटल होते हैं, nitrogen and phosphorus are non metal, ठीक है। और जो लास्ट एलिमेंट होता है वो मेटल मेटल होता है, और बीच में जो एलिमेंट्स होते हैं like arsenic and antimony they are metalloids. अगर मैं फिजिकल स्टेट की बात करूं तो जो नाइट्रोजन है डायटोमिक फॉर्म में एग्जिस्ट करता है और गैसियस फॉर्म में होता है। बाकी जितने भी एलिमेंट्स होते हैं इस ग्रुप के वो सभी सॉलिड स्टेट में एग्जिस्ट करते हैं। आगे मूव करते हैं पीरियोडिक टेबल के ट्रेंड, ये पढ़ लो क्योंकि ये आएंगे जरूर। देखिए इनऑर्गेनिक Chemistry को अगर आप अच्छे से करना चाहते हो ना तो दो चैप्टर अच्छे से कर लो, क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट्स एंड दूसरा है केमिकल बॉन्डिंग। ये अच्छे से हो जाता है तो थोड़ा ईजी रह जाता है सब कुछ।
पीरियोडिक टेबल के ट्रेंड में बताऊं, जैसे सबसे पहले एटॉमिक रेडियाई। एटॉमिक रेडियाई जब हम लेफ्ट टू राइट मूव करते हैं डिक्रीज करता है, टॉप टू बॉटम जाते हैं इंक्रीज करता है। टॉप टू बॉटम इंक्रीज क्यों करता है? क्योंकि नंबर ऑफ शेल बढ़ जाते हैं। आयनाइजेशन एंथैल्पी का क्या ट्रेंड है? लेफ्ट टू राइट जाते हुए आयनाइजेशन एंथैल्पी डिक्रीज करेगी, टॉप टू बॉटम जाते हुए, लेफ्ट राइट जाते हुए आयनाइजेशन एनर्जी इंक्रीज करती है, टॉप टू बॉटम जाते हुए डिक्रीज करती है। Next is metallic character. Metallic character left to right decrease करता है, टॉप टू बॉटम इंक्रीज करता है। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होता है? इलेक्ट्रोनेगेटिविटी लाइक दो एटम है ए एंड बी, इन्होंने कोवलेंट बॉन्ड बना रखा है by mutual sharing of electron, but B की पावर ज्यादा है, वो इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींच लेता है, तो B is electronegative and A is electropositive. Electronegative का मतलब होता है कि tendency to attract a shared pair of electron, कि कोई शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींच सकता है तो वो इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है। लेफ्ट राइट जाते हुए इलेक्ट्रोनेगेटिविटी इंक्रीज करती है और टॉप टू बॉटम जाते हुए इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिक्रीज करती है। इलेक्ट्रॉन एफिनिटी या कह लीजिए इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी, इलेक्ट्रॉन्स के लिए जो लव होता है लेफ्ट राइट जाते हुए इंक्रीज करता है, टॉप टू बॉटम डिक्रीज करता है। एसिडिक स्ट्रेंथ, एसिडिक स्ट्रेंथ देखिए कई सारे एसिड होते हैं, मैं यहाँ पर बात करता हूँ लुईस एसिड की। लुईस एसिड किसे कहते हैं? जो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करते हैं, ग्रहण करते हैं। और एसिडिक स्ट्रेंथ के कई सारे ट्रेंड हैं, सिंपल याद रखना, acidic strength is directly proportional to oxidation state and basic strength is inversely proportional to oxidation state. मतलब अगर कहीं पर ऑक्सीडेशन स्टेट बढ़ रही है तो उसका एसिडिक स्ट्रेंथ भी बढ़ जाता है। आगे आ जाओ तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं ऑक्सीडेशन स्टेट की। देखिए इनकी जनरल कॉन्फ़िगरेशन है N S two N P three, इनकी वैलेंस शेल में पांच इलेक्ट्रॉन है, तो पांच के लिए इजी क्या रहेगा कि वो तीन इलेक्ट्रॉन ले ले, तीन इलेक्ट्रॉन लेंगे तो इनकी ऑक्सीडेशन स्टेट माइनस थ्री होएगी। बट कोई इनसे इलेक्ट्रॉन ले भी सकता है, है ना, कोई इनसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव आ जाए, लाइक हैलोजन्स इनसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होते हैं, तो उस टाइम इनको इलेक्ट्रॉन देने पड़ जाएंगे, तो इनकी ऑक्सीडेशन स्टेट हो जाएगी प्लस फाइव। बट कई बार क्या होता है कि देखिए यह है N S two N P three, मैं स्पेसिफिकली यहाँ पर बात करूंगा बिस्मथ की। जो बिस्मथ है, बिस्मथ की कॉन्फ़िगरेशन, प्रॉपर कॉन्फ़िगरेशन होती है six S two four F fourteen five D ten six P three. इस टाइम क्या होगा बेटा, इसका जो अंदर का एस ऑर्बिटल है ना, ये ये क्या हो गया है, ये हमारे पास इनर्ट हो गया है। इनर्ट का मतलब ये बोलेगा कि ब्रो मेरे को रिएक्शन में नहीं जाना, मुझे रिएक्शन नहीं करनी है। इनर्ट पेयर का मतलब होता है अंदर का जोड़ा नॉन रिएक्टिव, जिसकी वजह से सिर्फ ये तीन इलेक्ट्रॉन पार्टिसिपेट करेंगे और इन तीन इलेक्ट्रॉन की वजह से इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट क्या हो जाएगी बेटा जी, यहाँ पर प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट हो जाने वाली है। क्लियर है। अगली बात करते हैं एटॉमिसिटी की। तो नाइट्रोजन जो है ग्रुप 15 में नाइट्रोजन जो है वो डायटोमिक फॉर्म में होता है, बाकी एलिमेंट जो होते हैं टेट्राटोमिक फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं। देखिए डायटोमिक में बहुत सारे एलिमेंट्स एग्जिस्ट करते हैं, लाइक ऑक्सीजन डायटोमिक होता है, फ्लोरीन, क्लोरीन, ये डायटोमिक होते हैं। डाई एटॉमिक वही फॉर्म वही एग्जिस्ट कर सकता है जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बहुत ज़्यादा हो। नाइट्रोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बहुत ज़्यादा है, दैट्स वाई वो एग्जिस्ट कर सकता है। फॉस्फोरस नहीं एग्जिस्ट कर सकता, उसका उसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी उतनी ज़्यादा है नहीं, ठीक है। आयनाइज एटॉमिक रेडियाई के ट्रेंड आपको पता है, जब हम डाउन द ग्रुप जाएंगे तो इंक्रीज करेगा as we move down the group. Ionization enthalpy की बात करें, आयनाइजेशन इंथैल्पी किसे कहते हैं? जैसे कि एक एटम है, ये न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस के अराउंड में बहुत सारी शेल हैं, यहाँ पर इलेक्ट्रॉन है, इस इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है ये न्यूक्लियस। इस इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालने के लिए जो एनर्जी देनी पड़ती है ना, that energy is known as ionization enthalpy. अब ionization enthalpy down the group decrease करती है। आयनाइजेशन इंथैल्पी का ट्रेंड देखो, ionization enthalpy is inversely proportional to atomic radii, directly proportional to effective nuclear charge and directly proportional to stable configuration. मतलब अगर कहीं पर स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन आ जाएगी तो उसकी आयनाइजेशन एनर्जी बहुत ज़्यादा होगी, वहां से इलेक्ट्रॉन निकालना इतना ईजी नहीं है। ऑन दी अदर हैंड अगर कहीं पर एटॉमिक रेडियाई बढ़ रहा है, आप सिंपल समझो ना यार, मैं कई बार एग्जांपल देता हूँ कि ना प्रांजल दीदी का शो है, ठीक है, और एक बंदा यहाँ पे बैठा हुआ है, अपोजिट साइड चार्जेस हैं, अट्रैक्शन बहुत है, प्रांजल दीदी का शो है और एक बंदा यहाँ पर बैठा हुआ है। दीदी क्यों बोल रहा हूँ, शादी हो चुकी है, सेफर साइड में, और वैसे भी दीदी ही मान के चलता हूँ। कम टू द पॉइंट, देखिए अब डिस्टेंस बढ़ चुका है, यहाँ पर देखिए डिस्टेंस बहुत कम है, डिस्टेंस कम है तो अट्रैक्शन ज़्यादा है, इसको रिमूव करना मुश्किल है। यहाँ पर डिस्टेंस बहुत ज़्यादा है तो अट्रैक्शन कम है, ईजी टू रिमूव हो जाएगा ये, क्लियर है। तो अच्छा, एक बड़ा बढ़िया सा ट्रेंड होता है, देखिए अगर हम सारे ट्रेंड्स को लगाएं ना तो ऑक्सीजन की आयनाइजेशन इंथैल्पी ज़्यादा होनी चाहिए as compare to nitrogen, but practically oxygen की आयनाइजेशन एनर्जी कम है देन नाइट्रोजन। ऐसा क्यों? क्योंकि नाइट्रोजन के पास देखो तो पी थ्री कॉन्फ़िगरेशन है, इसके पास स्टेबल है। फर्स्ट आयनाइजेशन एनर्जी, अगर आप फर्स्ट इलेक्ट्रॉन निकालना चाहो तो नाइट्रोजन में से मुश्किल होगा क्योंकि इसकी स्टेबल। अगर सेकंड निकालना चाहोगे, सेकंड निकालना चाहोगे तो उस टाइम इसकी कॉन्फ़िगरेशन टू पी टू हो चुकी होगी, इसकी टू पी थ्री, उस टाइम ऑक्सीजन की ज़्यादा हो जाएगी, उस टाइम ऑक्सीजन की कॉन्फ़िगरेशन स्टेबल हो जाएगी। क्लियर है ना? आगे मूव करते हैं, नेक्स्ट इज इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का क्या ट्रेंड होता है भाई? Decreases down the group. Reactivity की बात करें तो जो नाइट्रोजन है, डाई नाइट्रोजन है, वो इजीली रिएक्ट नहीं करता, रूम टेम्परेचर पर नोबल गैस की तरह बिहेव करता है, इजीली रिएक्शन नहीं करेगा। जब भी अगर हमें इसकी कभी किसी इसकी रिएक्शन करवानी होती है तो बेटा जिसको हमें गर्म करना पड़ता है, रूम टेम्परेचर पे इजीली रिएक्शन नहीं करता। रीजन बिहाइंड दिस कि एक तो ट्रिपल बॉन्ड है, स्ट्रॉन्ग बॉन्ड हो गया, दूसरा इसकी बॉन्ड एनर्जी बहुत ज़्यादा है, इसके बॉन्ड को तोड़ने के लिए ना बहुत ज़्यादा एनर्जी देनी पड़ती है। On the other hand phosphorus की बात करूँ तो फॉस्फोरस कुछ इस तरह से एग्जिस्ट करता है, ठीक है, कुछ इस तरह से एग्जिस्ट करता है। तो यहाँ पर क्या है, इस फॉस्फोरस ने भी तीन ही बॉन्ड बना रखे हैं, बट वो अलग अलग एटम्स के साथ है, तो वो इजी टू ब्रेक है, आप लोग इसको इजीली ब्रेक कर सकते हो, और जब इजीली ब्रेक कर सकते हो तो सही है ना यार, कहानी घटित हो जाएगी, बॉन्ड तोड़ दो और बॉन्ड तोड़ दोगे तो बात बन जाएगी। गेटिंग माय पॉइंट और नोट? अगली बात समझते हैं, और बाकी इसके बाद down the group Reactivity decreases, down the group reactivity decreases. और क्यों डिक्रीज करती है? Due to the decrease in electronegativity, क्योंकि डाउन द ग्रुप जाते हुए इलेक्ट्रोनेगेटिविटी घटती है, दैट्स वाई, uh, रिएक्टिविटी भी घट जाएगी। आगे मूव करते हैं हाइड्राइड्स। हाइड्राइड्स क्या होता है? जब कोई एलिमेंट हाइड्रोजन के साथ जुड़ता है तब जो कंपाउंड बन के निकलता है उसे हम लोग हाइड्रो हाइड्राइड बोलते हैं। All the elements of group 15 react with hydrogen to form hydrides of the general formula E S three. जैसे एन एच थ्री वाले को अमोनिया बोलते हैं, पी एस थ्री को फोस्फिन, ए एस एस थ्री को आर्सिन, एस बी एस थ्री को स्टीबिन, बी आई एस थ्री को बिस्मथिन बोलते हैं। जब इनको देखा जाता है बेटा कुछ इस तरह से स्ट्रक्चर बनता है, है ना। ये केमिकल बॉन्डिंग में वेस्पर थ्योरी में स्ट्रक्चर बनाने सीखते हैं इस तरह से। जैसे मैं नाइट इसका बना देता हूँ अमोनिया का, इस तरह से तीन बॉन्ड पेयर है, एक लोन पेयर है। यहाँ पर अगर मैं ज्योमेट्री की बात करूँ, ज्योमेट्री होती है टेट्राहेड्रल, शेप की बात करूँ ट्राइगोनल पिरामिडल, और हाइब्रिडाइजेशन होती है एस पी थ्री। अब अगर आपको दिखाई दे रहा हो यहाँ पर लोन पेयर है, तो लोन पेयर है तो ये अपने लोन पेयर डोनेट कर सकते हैं, और जब ये अपने लोन पेयर डोनेट कर सकते हैं तो ये एक्ट कर सकते हैं एज लुईस बेस। सारे के सारे लुईस बेस होते हैं, बट इनमें सबसे बढ़िया बेस है वो है बी डी, याद है ना, बी डी, बी मतलब बेस जो होते हैं वो डोनेट करते हैं लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन। इनमें सबसे बढ़िया होता है अमोनिया। सर अमोनिया ने क्या किया, अमोनिया का साइज स्मॉल है, स्मॉल साइज की वजह से, स्मॉल साइज इसकी वजह से क्या हो जाएगा बेटा, हाई इलेक्ट्रॉन डेंसिटी। मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, मान के चलो कि मेरे पास एक बैग है बुक्स का जिसमें फाइव के जी वेट है, पर, पर मेरा बेटा है दो तीन साल का, तीन साल का है वो, उसके पास भी एक फाइव के जी का बुक्स का बैग है। किसको वो ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करेगा? ऑब्वियसली पर को, वो छोटा है अभी तो उसके लिए वो प्रॉब्लम क्रिएट करेगा, वो उस बैग को जल्दी उतार देना चाहेगा। मेरे लिए शायद उतनी प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करेगा। देखिए नाइट्रोजन का जो साइज़ है वो सबसे छोटा है तो इसकी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी सबसे ज़्यादा है, ये सबसे ईजिली अपने इलेक्ट्रॉन्स को डोनेट करना चाहेगा, दैट्स वाई अमोनिया सबसे बढ़िया बेस होता है, ये उतना अच्छा बेस नहीं होता। आगे मूव करते हैं थर्मल स्टेबिलिटी। इन हाइड्राइड्स को हमने हीट के सामने रखा तो मैंने आपके लिए ना स्ट्रक्चर बनाए हैं। ये अमोनिया का हाइड्रोजन का बॉन्ड दिखा रखा है, बॉन्ड की स्ट्रेंथ, यहाँ पर, अ, फॉस्फीन का हाइड्रोजन की बॉन्ड लेंथ दिखा रखी है। अब डाउन द ग्रुप जाते हुए बॉन्ड लेंथ बढ़ती जा रही है, और जब बॉन्ड बड़ा होता है तो बॉन्ड को ब्रेक करना ईजी हो जाता है। जब बॉन्ड बड़ा हो जाता है ना भाई, तो बॉन्ड को ब्रेक करना ईजी हो जाता है। तो स्टेबिलिटी टुवर्ड्स हीट को हम थर्मल स्टेबिलिटी बोलते हैं। डाउन द ग्रुप जाते हुए बॉन्ड लेंथ बढ़ रही है तो बॉन्ड को ब्रेक करना ईजी है, तो thermal stability down the group घटती है। नेक्स्ट है रिड्यूसिंग करेक्टर। रिड्यूसिंग करेक्टर का मतलब ये होता है कि ये रिड्यूसिंग एजेंट की तरह काम करते हैं। रिड्यूसिंग एजेंट मतलब जो दूसरों पर रिडक्शन कराए, खुद पर ऑक्सीडेशन कराए, या फिर रिड्यूसिंग एजेंट से हम लोग क्या कह सकते हैं, टेंडेंसी टू रिलीज हाइड्रोजन। तो इनके पास हाइड्रोजन है, ये हाइड्रोजन को रिलीज कर सकते हैं। अब बात यह कि कौन सबसे अच्छे से हाइड्रोजन को रिलीज करेगा, आपको पता है बिस्म, ये जो है बिस्मथीन है, इसका बॉन्ड सबसे बड़ा है और सबसे बड़ा है तो इस बॉन्ड को हम आसानी से ब्रेक कर सकते हैं और जब आसानी से ब्रेक कर सकते हैं तो ये आसानी से निकल भी जाएगा, निकल जाएगा। तो ये बढ़िया रिड्यूसिंग एजेंट है, ये उतना अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट नहीं है। बात करें इन हाइड्राइड्स की सोल्यूबिलिटी की, कौन पानी में घुलेगा? कॉमन सेंस है भाई, पानी में घुलने के लिए बहुत ज़रूरी है हाइड्रोजन बॉन्ड बनाना। तो हाइड्रोजन बॉन्ड कौन ही बना सकता है? हाइड्रोजन बॉन्ड यहाँ पर सिर्फ अमोनिया ही बना सकता है। हाइड्रोजन बॉन्ड बनता है फोन के साथ, फ्लोरीन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन के साथ 99%, तो नाइट्रोजन बना सकते हैं, दैट्स वाई अमोनिया पानी में घुल जाता है। ये हमारे पास हाइड्राइड्स ऑफ ग्रुप।
आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं about halides of group 15।
Group 15 elements के जो हैलाइड्स होते हैं, नाम से क्लियर है कि जब हैलोजन्स के साथ रिएक्शन होगी तो हैलाइड्स बनने वाले हैं। All the elements of group 15 react with halogen and form halide of the general formula EX3 and EX5. EX3 is trihalide, EX5 is pentahalide. Pentahalide nitrogen नहीं बना सकता है। क्यों नहीं बना सकता है? क्योंकि नाइट्रोजन के पास वैकेंट डी ऑर्बिटल नहीं होता। 5 तक वैलेंसी को एक्सपेंड करने के लिए वैलेंस, वैकेंट डी ऑर्बिटल होना चाहिए ना। देखिए जैसे कि ओके सॉरी, नाइट्रोजन है, नाइट्रोजन का एटॉमिक नंबर होता है 7। अगर आप इसकी कॉन्फ़िगरेशन करोगे तो one S two, two S two, two P three, इसके एस में कितने इलेक्ट्रॉन हैं? 2, और पी में कितने इलेक्ट्रॉन हैं? 3, 1 2 3। तो सी एल अगर बॉन्ड बनाना चाहे तो वैकेंट सॉरी अनपेड इलेक्ट्रॉन्स के साथ बॉन्ड बन सकते हैं, बट यहाँ पर ये जो टू एस है इसके साथ तो बॉन्ड नहीं बन सकते, तो यहाँ पर वैकेंट डी ऑर्बिटल नहीं है। ऑन दी अदर हैंड अगर मैं फॉस्फोरस की बात करूँ, फॉस्फोरस का एटॉमिक नंबर 15 होता है, इसकी कॉन्फ़िगरेशन करूँगा तो three S two three P three आएगी। यहाँ पर हमारे पास थ्री एस है जिसमें 2 इलेक्ट्रॉन है और यहाँ पर थ्री पी है, थ्री पी में कितने इलेक्ट्रॉन हैं? 3 इलेक्ट्रॉन है। तो आपको पता होगा कि जब थर्ड शेल आ जाती है तो वहाँ पर वैकेंट डी ऑर्बिटल आ जाता है, तो इसके पास वैकेंट डी ऑर्बिटल है, ठीक है ना। तो ये थ्री डी है। सर वैकेंट डी ऑर्बिटल से क्या होता है? देखिए फर्स्ट ऑफ ऑल तो यहाँ पर क्लोरीन बॉन्ड बना लेंगे 3, और ये अपने अनपेयर को, यहाँ पर ये जो अनपेयर है, यहाँ पर ये जो पेयर है, पेयर को क्या कर देगा? पेयर को अनपेयर कर देगा, और यहाँ पर 5 क्लोरीन जो है बॉन्ड बना पाएंगे। दैट्स वाई हम बोलते हैं कि फॉस्फोरस पेंटाहेलाइड बना सकते हैं और नाइट्रोजन जो है पेंटाहेलाइड्स नहीं बना सकता। अगली बात है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास एनामोलस बिहेवियर ऑफ नाइट्रोजन। देखिए किसी भी ग्रुप का जो फर्स्ट एलिमेंट होता है ना भाई, वो अलग ही होता है। लगभग आप सेकंड पीरियड के जितने भी एलिमेंट है, इधर वो नाइट्रोजन है, वो ऑक्सीजन है, वो फ्लोरीन है, वो अपने रिस्पेक्टिव ग्रुप मेंबर से थोड़ा अलग रहता है। इसके रीज़न क्या होते हैं? इसका small size, high ionization energy, high electronegativity, और इनके पास वैकेंट डी ऑर्बिटल नहीं होता, ये रीज़न। अब अलग किस तरह से हो सकता है? जैसे नाइट्रोजन डायटोमिक है, बाकी सब टेट्राटोमिक है। नाइट्रोजन एक गैस है, बाकी सब सॉलिड है। नाइट्रोजन इनर्ट है, बाकी सब बढ़िया रिएक्टिव होते हैं।
इसके बाद मैं बात करूँ तो नाइट्रोजन मल्टीपल बॉन्ड बना सकता है, बाकी सब सिंगल सिंगल बॉन्ड बनाते हैं। नाइट्रोजन की अगर मैं बात करता हूँ तो नाइट्रोजन हाइड्रोजन बॉन्ड बना सकता है, बाकी सब हाइड्रोजन बॉन्ड नहीं बना सकते। इस तरह से बहुत सारी बातें हो जाती हैं। आगे मूव करते हैं, नेक्स्ट डाई नाइट्रोजन की बात कर लेते हैं, एन टू की। बनेगा कैसे? सबसे पहले आप अमोनियम क्लोराइड को ट्रीट कर दो विद सोडियम नाइट्राइट। देखिए क्या होता है, ये हमारे पास अमोनियम क्लोराइड है, इसकी रिएक्शन आप लोगों ने N A N O two के साथ कर दी तो क्या हो जाएगा भाई, ये एन ए और ये सी एल बाहर है ना, ये बन गया एन ए सी एल। और हाइड्रोजन ऑक्सीजन का तो सबसे सिंपल होता है कि पानी बना दो टू एच टू, और यहाँ पर क्या बच जाएगा आपका एन टू। इसके अलावा आप अमोनियम डाइक्रोमेट कर सकते हो, N H four twice C R two O three, C R two dichromate है ना, C R two O seven होगा, ठीक है। जब आप इसे गर्म करोगे तो क्या होगा, हाइड्रोजन से और ऑक्सीजन से पानी बना दो, four times of H two and यहाँ पर C R two O three N two. और अगर आपको प्योर डाई नाइट्रोजन बनाना है तो उसके लिए आप लोग यूज़ करते हो एजाइड का। एजाइड क्या होता है, एन थ्री। आप इसको गर्म करोगे तो ये हो जाएगा two N A three N two. Barium azide गर्म करोगे barium N three N two. Reaction करवा के देखोगे, रिएक्शन भी सिंपली आप प्रेडिक्ट कर सकते हो यार। जैसे लिथियम के साथ आप लोगों ने रिएक्शन करवाने लगे, आप लोग लिथियम के साथ रिएक्शन कराओगे तो लिथियम पे चार्ज होता है प्लस वन, नाइट्रोजन पे चार्ज होता है माइनस थ्री, क्रिस क्रॉस हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा L I three N lithium nitrate, ठीक है। सिमिलरली आप मैग्नीशियम के साथ अगर रिएक्शन करवाना चाह रहे हो, मैग्नीशियम पे चार्ज होता है प्लस टू, नाइट्रोजन पे चार्ज होता है माइनस थ्री, क्रिस क्रॉस ये हो जाएगा M G three N two. बाकी गैसेज के साथ रिएक्शन करवाई, जैसे आप लोगों ने इसकी रिएक्शन करवा दी हाइड्रोजन के साथ, नाइट्रोजन की हाइड्रोजन के साथ बहुत फेमस रिएक्शन है, अमोनिया बनता है, आगे पढ़ेंगे भी। ऑक्सीजन के साथ अगर इसकी रिएक्शन करोगे तो नाइट्रिक ऑक्साइड बन जाता है, यहाँ पर क्लियर है। आगे मूव करते हैं ammonia. Ammonia is N S three है ना, तो एन एस थ्री कैसे बनाओगे, हैबर प्रोसेस से। नाइट्रोजन की रिएक्शन कराओगे थ्री एच टू के साथ तो टू एन एस थ्री बनेगा। और रिवर डेल्टा एच यहाँ पर होता है minus forty six point one kilo joule per mole, negative है तो यहाँ से हमें एक चीज़ क्लियर हो रही है कि ये जो प्रोसेस है ये एक्सोथर्मिक है और रिएक्शन इक्विलिब्रियम में है, तो आप इसकी यील्ड को मैक्सिमाइज कर सकते हो, आप इसकी प्रोडक्शन को मैक्सिमाइज कर सकते हो। और इसकी प्रोडक्शन को मैक्सिमाइज करने के लिए आप लोग फॉलो करने वाले हो ली चैटलियर प्रिंसिपल को। अब ली चैटलियर प्रिंसिपल क्या बोलता है भाई, अगर रिएक्टेंट की तरफ मोल्स कम है, इधर रिएक्टेंट की तरफ मोल्स ज़्यादा है, इधर कम है, तो प्रेशर बढ़ा दो, हाई प्रेशर करना पड़ेगा। इंक्रीज इन प्रेशर जो है रिएक्शन को लेके जाएगा from higher moles to lower moles, ठीक है। तो आप इसका प्रेशर बढ़ाओगे तो 200 एटमॉस्फेरिक प्रेशर है, और रिएक्शन की स्पीड बढ़ाने के लिए कैटलिस्ट ले लो, F E two O three होगा, ठीक है। और इसमें मोलिब्डेनम का यूज़ किया जाता है as catalytic promoter. Catalytic promoter किसे कहते हैं, जो रिएक्शन को स्पीड अप करते हैं, ठीक है ना। टेम्परेचर देखिए, वैसे तो एक्सोथर्मिक रिएक्शन है, एक्सोथर्मिक रिएक्शन है तो टेम्परेचर कम करना चाहिए। अब कम करने से रिएक्शन ज़्यादा स्लो हो जाएगी, तो हमें एक ठीक ठाक सा टेम्परेचर रखना पड़ता है, और वो लगभग रहेगा 700 केल्विन। इसके अलावा भी आप लोग कर सकते हो, अमोनिया है, अमोनिया नहीं यूरिया, यूरिया में पानी डाल दो, ठीक है ना, ये बन जाएगा अमोनियम कार्बोनेट। और फिर इसको गर्म करोगे तो अमोनिया अलग, पानी अलग, सी ओ टू अलग। अमोनियम क्लोराइड की रिएक्शन करा दो सी ए ओ एच टू आई के साथ, तो पहले तो metal loves non metal, C A C L two O H H के साथ एच टू अमोनिया बन जाएगा।
अमोनियम सल्फेट की रिएक्शन करा दो एन के साथ तो क्या बन जाएगा? फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये, ये N A S O four के साथ N A two S O four, इधर से ओ एच है, इधर से एच, एच टू और अमोनिया आगे। दो मिनट लगाओगे तुम्हें सिंपली समझ में आ जाएंगी रिएक्शन, इतनी मुश्किल भी नहीं है, और जो मुश्किल है उनको याद कर लेना है, ठीक है। उसके बाद प्रॉपर्टीज़ की बात करें तो अमोनिया आप सबको पता है कि बेस होता है, है ना, बेस ही होता है भाई, हम तो यही पढ़ते आ रहे हैं। तो पानी के साथ रिएक्शन कराएंगे तो ये एच पॉजिटिव को एक्सेप्ट करेगा और ओ एच नेगेटिव को रिलीज करेगा, तो ये बन जाएगा N H four positive and O H negative, ठीक है। अम-, अमोनियम और ये हाइड्रोक्साइड आयन, या फिर इनको जोड़ के अमोनियम हाइड्रोक्साइड बोल सकते हैं। जब आप इस अमोनियम हाइड्रोक्साइड की रिएक्शन कराओगे जिंक सल्फेट के साथ, तो भाई साहब इसका पॉजिटिव इसके पॉजिटिव को इधर उधर करेंगे ना, ये अमोनियम सल्फेट बनेगा और ये जिंक हाइड्रोक्साइड बनेगा। फिर आपने फेरिक क्लोराइड की रिएक्शन कराई N H four O H के साथ, तो क्या होगा, एक तो आपका बन जाएगा ammonium chloride N H four C L, और एफ ई ओ एच से क्या बन जाएगा F E two O three X H two O. ये फॉर्मूला होता है रस्ट का, ठीक है। इसके बाद कॉम्प्लेक्स बना सकता है एन एच थ्री, एक बहुत बढ़िया लिगेंड, लिगेंड के रोल प्ले करता है। अगर आप सी यू टू पॉजिटिव में एन एच थ्री डालोगे तो आपका बन जाएगा C U N H three four, इसका कलर होता है डीप ब्लू। अगर आप ए जी पॉजिटिव में एन एच थ्री डालोगे two times of N H three, तो A G N H three twice, ये कलरलेस होता है। इसका यूज़ किया जाता है in refrigerators, manufacturing of rayon, H N O three, N S C O three, nitrogenous fertilisers बनाने में इसका प्रयोग हम लोग कर सकते हैं। नेक्स्ट है बेटा जी हमारे पास नाइट्रिक एसिड, खतरनाक एसिड होता है, और नाइट्रिक एसिड को बनाने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं ओस्टवाल्ड प्रोसेस का। पूरा सा सेटअप होता है इसका बढ़िया वाला, तीन स्टेप में इसकी प्रिपरेशन होती है। सबसे पहले आप लोग अमोनिया की ऑक्सीडेशन करते हो और उसको पास कराते हो एक कैटालिटिक चैम्बर में से, जहाँ पर प्लेटिनम और रोडियम, अ, का नाम का कैटलिस्ट होता है, प्लेटिनम रोडियम गोज बोलते हैं उसको। अ, 500 केल्विन टेम्परेचर होता है, 9 बार प्रेशर होता है। तो ये, अ, अमोनिया को जब ऑक्सीजन के साथ ट्रीट करते हो तो नाइट्रिक ऑक्साइड बन जाता है, एनओ या नाइट्रोजन मोनोऑक्साइड बोल सकते हो। इस एनओ की ऑक्सीडेशन करते हो नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, और फिर इस नाइट्रोजन डाइऑक्साइड पे पानी के बौछार डालते हो, ठीक है। तो पानी जब डालते हैं तो H N O three and N O में ब्रेक हो जाता है। रिपीट कर रहा हूँ, देखिए सबसे पहले आप लोगों ने क्या किया है, सबसे पहले आप लोग अमोनिया की ऑक्सीडेशन करते हो तो आपको बन जाएगा एनओ। फिर आप इस एनओ की ऑक्सीडेशन करोगे तो ये बन जाएगा टू एन ओ टू, और फिर जब आप इस टू एन ओ टू पर पानी डालोगे तो ये बन जाएगा एक तो एच एन ओ थ्री बनेगा और एक एन ओ बन जाएगा नाइट्रिक ऑक्साइड, जिसका आप दोबारा से यूज़ कर सकते हो, अ, नाइट्रिक एसिड बनाने के लिए। इस तरह से होता है। अगर मैं प्रॉपर्टीज़ की बात करूँ, सिंस ये एक एसिड है तो एसिड है तो एच पॉजिटिव को, अ, रिलीज़ करेगा, है ना। तो जब मैंने इसको पानी में डाला तो इसने अपना एच पॉजिटिव दे दिया। तो जो एसिड होता है एच पॉजिटिव रिलीज करने के बाद वो कंजुगेट बेस बनता है, और जब बेस है एच पॉजिटिव लेने के बाद वो कंजुगेट एसिड, जोड़ा होता है ना, जोड़ा सा होता है कि अगर एच एन ओ थ्री ने एच पॉजिटिव दे दिया तो वो कंजुगेट बेस बन जाएगा, और एच टू ने एच पॉजिटिव ले लिया तो वो कंजुगेट एसिड बन जाएगा। क्लियर है। अब इसकी रिएक्शंस को देख लीजिए। रिएक्शंस बहुत ईजी है मेरे हिसाब से इसकी प्रेडिक्ट करना, मतलब पहले था ये, ओके, ये बढ़िया वाले नोट्स बना रखे तुम्हारे।
देखो जब आप कॉपर की रिएक्शन कराते हो ना नाइट्रिक एसिड के साथ, वो भी कंसंट्रेटेड के साथ, तो एक तो कॉपर नाइट्रेट बनेगा, पानी बनेगा, NO2 बनेगा। कॉपर यहाँ पर आप लोग लोगे जिंक, जब आप लोग जिंक की रिएक्शन कराते हो ना एच एन ओ थ्री के साथ, H N O three concentrated होना चाहिए, तो एक तो जिंक नाइट्रेट बनेगा, एन ओ टू बनेगा, पानी बनेगा। दिक्कत आ जाती है जब डाइल्यूट के साथ कराते हो, डाइल्यूट बोले तो दिल, मैंने इसको ऐसे देखिए कॉपर नाइट्रेट और पानी तो बनेगा बनेगा, ये साइड वाला देखना है कि ये क्या बन रहा है यार, ये क्या बीमारी है, ये जो एन ओ बन गया, ये जो एन टू ओ बन गया। मैंने इसको ऐसे याद रखा था, कॉपर ने नाइट्रिक एसिड से दिल मांग लिया, तो इसका नाम ही कॉपर है, क्यों, क्यों उसने सीधा नो कर दिया। डाइल्यूट के केस में, कंसनट्रेटेड में तो सिंपल है, मेटल नाइट्रेट, पानी और एन ओ टू। जब डाइल्यूट होगा तो कॉपर को इसने नो बोल दिया, और जब नाइट्रिक एसिड से दिल मांगा किसने, जिंक जानू ने, तो जिंक जानू ने क्या बोला, मैं नट्टू काका से पूछ के बताती हूँ। ठीक है, जब जिंक के साथ रिएक्शन होती है तो एन टू ओ होता है, नट्टू काका होता है, और जब कॉपर के साथ है कॉपर को क्यों सीधा नो हो जाता है, एन ओ। क्लियर है, ये वाली बात है। इसके बाद, अ, आप लोग इसकी रिएक्शन करा दीजिए, लाइक आप आई टू के साथ रिएक्शन कराते हो तो आई टू का बढ़िया वाला आयोडिक एसिड बनेगा, फॉस्फोरस के साथ कराओगे फॉस्फोरिक एसिड बनेगा, सल्फर के साथ कराओगे सल्फ्यूरिक एसिड बनेगा, N O two and water तो फिक्स ही है, और कार्बन के साथ रिएक्शन कराओगे तो कार्बन डाइऑक्साइड बन जाएगी। हम्म? एक ब्राउन रिंग टेस्ट आता है, ब्राउन रिंग टेस्ट आता है आपका किस लिए आता है, नाइट्रेट आयन की प्रेजेंस को चेक करने के लिए। होता क्या है इसमें, आप लोग नाइट्रेट आयन को फेरस के साथ डालते हो और एसिड डालते हो उधर, तो जो फेरस है वो ऑक्सीडाइज हो जाता है फेरिक में, और जो आपका नाइट्रेट आयन है वो रिड्यूस हो जाता है नाइट्रिक ऑक्साइड में। फिर वहाँ पर आपस में रिएक्शन होती है, एक कॉम्प्लेक्स बनता है, और वो कॉम्प्लेक्स हमें फिर ब्राउन रिंग बना के देता है। समझाता हूँ, ये हमारे पास नाइट्रेट आयन है, ये फेरस है, आपने एसिड डाला तो क्या होगा, इसकी रिडक्शन होगी, एन ओ थ्री रिड्यूस हो गया एन ओ में, F E two positive oxidise हो गया एफ ई थ्री पॉजिटिव में, और यहाँ पर हमारा एच टू ओ है। ये क्या होगा भाई, ये आपस में रिएक्शन करेंगे तो हमारे पास एक कॉम्प्लेक्स बन के आएगा F E H two O six two positive, और यहाँ पर एन ओ अंदर जाएगा। जब एन ओ अंदर जाएगा F E H two O five N O और ऊपर टू पॉजिटिव, और ये ही हमारा क्या है, ब्राउन कॉम्प्लेक्स है। इस रिएक्शन से हमें पता चलता है कि यार यहाँ पर आपका नाइट्रेट आयन होता है। क्लियर है बेटा, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट, रिपीट कर रहा हूँ, नाइट्रेट आयन रिड्यूस हो जाता है नाइट्रिक ऑक्साइड के अंदर, F E two positive oxidise हो जाता है एफ ई थ्री पॉजिटिव में, फिर वहाँ से कॉम्प्लेक्स बनता है, थोड़ा सा complicated complex F E H two six two positive, वो फिर बचे हुए नाइट्रिक ऑक्साइड को अंदर लेते हैं और एक ब्राउन रिंग में कन्वर्ट हो जाता है। इस तरह से हमें नाइट्रेट आयन की प्रेजेंस का पता चल जाता है। ये है हमारे पास नाइट्रिक एसिड की रिएक्शन।
चलिए आगे बात करते हैं एलोट्रोप्स की कि एलोट्रोप्स किसे कहते हैं। देखिए आपने बहुत फेमस सुना होगा कार्बन के एलोट्रोप्स होते हैं, डायमंड, ग्रेफाइट, फुलरिन। होता क्या है कि अगर किसी की फिजिकल प्रॉपर्टीज डिफरेंट हो और केमिकल कंपोजिशन सेम हो, जिससे वो मिलके बना है वो तो सेम रहेगा, उसकी फिजिकल अपीयरेंस डिफरेंट हो सकती है, फिजिकल प्रॉपर्टीज उसकी डिफरेंट हो सकती है, या फिर मेन बात है कि उनका स्ट्रक्चर डिफरेंट हो जाता है। जैसे कार्बन के डायमंड, ग्रेफाइट, फुलरिन है, उनका मेन स्ट्रक्चर का ही फंडा होता है बहुत ज़्यादा। तो एलोट्रोप्स क्या होते हैं? Two or more different physical form in which an element can exist. Phosphorus की बात करें, फॉस्फोरस के तीन फेमस एलोट्रोप्स होते हैं। एक होता है व्हाइट फॉस्फोरस, जिसको हम येलो फॉस्फोरस भी मान के चलते हैं, एक होता है रेड फॉस्फोरस और एक होता है ब्लैक फॉस्फोरस। जो व्हाइट फॉस्फोरस होता है ना, वो बहुत रिएक्टिव होता है, तो जब हम उसको हवा में रखते हैं ना तो वो रिएक्ट कर जाता है, जल जाता है, तो उसका कलर जनरली येलो अपीयर होता है। अगर मैं रेड फॉस्फोरस की बात करूँ, रेड फॉस्फोरस कैसे बनता है? वो व्हाइट फॉस्फोरस को गर्म कर दो 573 केल्विन पे इनर्ट एटमॉस्फेयर में, कुछ दिनों के लिए इनर्ट एटमॉस्फेयर आप लोगों ने रखना है, तो वो रेड फॉस्फोरस में कन्वर्ट हो जाएगा। व्हाइट फॉस्फोरस जो होता है वैक्सी सॉलिड होता है, नाइफ से आप लोग कट कर सकते हो। इसका ऑर्डर गार्लिक होता है और इसकी डेंसिटी होती है 1.84 ग्राम पर मिलीलीटर। अगर आप रेड फॉस्फोरस की बात करो तो डार्क रेड कलर होता है, ब्रिटल पाउडर की फॉर्म में ब्रेक क्रश कर सकते हो, है ना, ऑर्डरलेस होता है और इसकी डेंसिटी होती है 2.1 ग्राम पर मिलीलीटर। और व्हाइट फॉस्फोरस के कंपैरिजन में रेड फॉस्फोरस कुछ भी रिएक्टिव नहीं होता, बहुत कम रिएक्टिव होता है। अगर मैं इनके स्ट्रक्चर्स की बात करूं तो जो हमारे पास है व्हाइट फॉस्फोरस, इसका मोनोमेरिक स्ट्रक्चर होता है, एक सिंगल मॉलिक्यूल के फॉर्म में, टेट्राहेड्रल फॉर्म में इस तरह से एग्जिस्ट कर जाता है ये, ठीक है। ऑन दी अदर हैंड अगर मैं बात कर लेता हूँ किसकी भाई, हम्म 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 एक तो मैं खुद भूल जाता हूँ यार, रेड फॉस्फोरस की। रेड फॉस्फोरस का पॉलीमेरिक स्ट्रक्चर होता है, कैसे? कुछ इस तरह से, ऐसे, ठीक है। और फॉस्फोरस तीन बॉन्ड बनाता है, देखना सबके तीन बॉन्ड पूरे हैं क्या, आई थिंक सबके तीन बॉन्ड पूरे हैं, क्लियर है। आगे मूव करते हैं। नेक्स्ट हमारे पास phosphine. Phosphine is P S three, जैसे अमोनिया था ना एन एच थ्री, वैसे फॉस्फिन होता है P S three. It is prepared by treating white phosphorus with N O H in inert atmosphere. P four लिया, एन ओ एच लिया और पानी डाल दिया, तो क्या होगा भाई, पी फोर आपका फॉस्फिन में कन्वर्ट हो जाएगा और बाकी आपका हो जाएगा सोडियम हाइपोफॉस्फाइट, ये फॉस्फाइट है टी, ठीक है। इसके अलावा आप लोग कैसे बना सकते हो भाई, कैल्शियम फॉस्फाइड लोगे पानी के साथ, अब पानी किसमें ब्रेक होगा, एच में एंड ओ एच में, एच जुड़ेगा फॉस्फोरस के साथ P S three, O H जुड़ेगा कैल्शियम के साथ C O H twice, C A three P two calcium phosphide है, एच सी एल में डालेंगे तो एच जुड़ेगा पी के साथ पी एस थ्री और सी एल जुड़ेगा कैल्शियम के साथ सी ए सी एल टू। मैं आपको बात आता हूँ कि जो फॉस्फिन होता है ना, या फिर फॉस्फाइन ऐसे कुछ बोला जाता है भाई साहब, इसका यूज़ किया जाता है होम सिग्नल के लिए। होम सिग्नल के लिए क्या फंडा होता है कि जब हम ये पानी के साथ रिएक्ट करता है तो भाई साहब जलने लगता है, जलने से का सीन बन जाता है। जैसे आपको याद होगा टाइटैनिक डूब गया था, है ना, टाइटैनिक फिल्म देखी हो तो बताना, तो डूब गया था। वो क्यों डूब गया था? क्योंकि ग्लेशियर दिखाई नहीं दिया था। तो क्या करते हैं कहीं शिप विप की सो that कि बाद में कोई शिप आ रहा हो ग्लेशियर दिखाई दे जाए, उधर वो कैल्शियम फॉस्फाइड के कट्टे भर भर के डाल देते हैं। तो कैल्शियम फॉस्फाइड फॉस्फिन में कन्वर्ट होता रहता है। जैसे ये देखो ना, ये कैल्शियम फॉस्फाइड है, एच टू के साथ रिएक्ट करे फॉस्फिन में और जलता रहेगा, लपटें उठती रहेंगी, होल्म सिग्नल के रूप में काम करेगा। अच्छा, phosphine has impurities due to which it becomes inflammable, it is purified from impurities by passing H I. H I P S three में, पी एच थ्री एक बेस है, एच आई के साथ रिएक्ट करेगा तो क्या बन जाएगा, पी एच फोर आई, फिर क्यू एच के साथ रिएक्शन कराएंगे तो पी एच थ्री और ये के आई और एच टू बन जाएगा। रिएक्शन की बात करें, पी एच थ्री बेस है एच बी आर के साथ, P H four B R phosphonium bromide बोलते हैं इसको। सी एस ओ फोर के साथ पी एच थ्री की रिएक्शन करेंगे तो क्या हो जाएगा भैया, यहाँ पर आपका फॉस्फोरस कॉपर के साथ कॉपर फॉस्फाइड। रिएक्शन को प्रेडिक्ट करना थोड़ा सा ईजी है, कॉपर एक मेटल है, इस पर टू पॉजिटिव चार्ज होता है, फॉस्फोरस पे थ्री नेगेटिव चार्ज होता है, क्रिस क्रॉस हो जाएगा, ये C U three P two हो जाएगा, ठीक है ना। और बाकी H two S O four. Similarly H G C L two के साथ एच जी और पी, एच जी पे चार्ज होता है बेटा जी प्लस टू, फॉस्फोरस पे चार्ज होता है माइनस थ्री, क्रिस क्रॉस ये थ्री ये P two, H G three P two और वो एच सी एल। तो इसका यूज़ किया जाता है स्मोक स्क्रीन इन वॉरफेयर, धुआं बहुत उड़ता है जब ये जलता है ना, तो जब युद्ध वुद्ध होते हैं तो किसी आर्मी को अपनी पोजीशन वगैरह चेंज करनी है, है ना, तो इसका धुआं उठा देते हैं, ठीक है। अच्छा, फॉस्फोरस हैलाइड, फॉस्फोरस जब हैलोजन के साथ रिएक्शन करता है तो हैलाइड्स बनते हैं, तीन हैलोजन के साथ ट्राई हैलाइड, पांच हैलोजन के साथ पेंटा हैलाइड। ये ट्राई हैलाइड के साथ स्ट्रक्चर है, इसको बोलते हैं ट्राइगोनल पिरामिडल। और जब पेंटा हैलाइड बनता है, पेंटा हैलाइड में क्या फंडा रहता है भैया, कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर बन जाता है। ये पी है, ये सी एल, सी एल, ये इक्वाटोरियल बॉन्ड है और ये हमारे पास एक्सियल बॉन्ड होते हैं। और ये जो एक्सियल बॉन्ड होते हैं ना, इनकी बॉन्ड लेंथ ज़्यादा होती है तो इजी टू ब्रेक होते हैं। और इनकी बॉन्ड लेंथ ज़्यादा क्यों जाती है, रिपल्शन की वजह से। रिपल्शन की वजह से बहुत दूर दूर चले जाते हैं, तो ईजिली सबसे पहले ना यही बॉन्ड टूटता है, ठीक है। फिर आप लोग इसकी रिएक्शन कराओगे। अच्छा, बनाते कैसे हैं, पी फोर को सिक्स सी एल टू के साथ ट्रीट कर दो तो P C L three, ten C L two के साथ ट्रीट कर दोगे तो P C L five. P C L three में जब पानी डाला जाता है तो क्या बनेगा भैया, एक याद रखना एच थ्री पी ओ थ्री और एच सी एल फिक्स है। और पी सी एल फाइव में जब पानी डाला जाता है तो आपका एच थ्री पी ओ फोर, अच्छा ये होता है फॉस्फोरस एसिड, इसे बोलते हैं फॉस्फोरिक एसिड, ठीक है। ऑर्गेनिक Chemistry में आप लोगों ने इनकी रिएक्शन देखी ही होंगी पहले, है ना। बढ़िया बात यह है कि ऑर्गेनिक Chemistry आप पहले कर चुके हो, या फिर मैं बता देता हूँ कि जैसे आर ओ एच की रिएक्शन आप करवाते हो किसके साथ, पी सी एल थ्री के साथ, तो ये थ्री टाइम से क्या होगा, ये तीन सी एल इस ओ एच की जगह पर चले जाएंगे, ये क्या बन जाएगा आर सी एल, है ना, सी एल उधर, उधर से उधर क्या आएगा ओ एच, ये तीन ओ एच पी के साथ पी ओ एच थ्राइस या फिर H three P O three. Similarly R C double O H की रिएक्शन आप लोग करवा दोगे पी सी एल थ्री के साथ, तो प्रोडक्ट अगेन कुछ उसी तरह से आप लोगों को देखने को मिलेगा, three R C O C L और प्लस में एच थ्री पी ओ थ्री। उसके बाद आर ओ एच की रिएक्शन आप लोग करवाओगे किसके साथ भाई, पी सी एल फाइव के साथ, तो P C L C L C L C L C L, ये सी एल जाएगा इस ओ एच की जगह पर, ये क्या बन जाएगा आर सी एल, और इधर क्या आएगा ओ एच, ओ एच क्या बन जाएगा, एक तो एच सी एल और एक बन जाएगा P O C L three. Similarly R C double O H के साथ भी कार्बोक्सिलिक एसिड की भी रिएक्शन आप लोग करवा सकते हो किसके साथ, पी सी एल फाइव की, ठीक है ना, एक सी एल जाएगा इस ओ एच की जगह, ये क्या बन जाएगा, R C O C L, acid chloride बोलते हैं। ओ एच इधर आएगा तो क्या बन जाएगा, एक तो एच सी एल बनेगा बेटा और एक आपका बन जाएगा P O C L three. इस तरह से रिएक्शन होने वाली है किसकी, पेंटाहेलाइड्स की, ठीक है। अच्छा, पी सी एल फाइव जो होता है वो कोवलेंट इन नेचर होता है इन गैसियस स्टेट, बट जैसे ही वो सॉलिड स्टेट में जाता है तो वो आयनिक सॉलिड बन जाता है, ठीक है। जैसे पी सी एल फाइव है, इसका स्ट्रक्चर है स्क्वायर, स्क्वायर बाई पिरामिडल नहीं होता, ये होता है ट्राइगोनल बाई पिरामिडल, ठीक है। तो ये कन्वर्ट हो जाएगा P C L four positive and P C L six negative, four positive है टेट्राहेड्रल एंड ये ऑक्टाहेड्रल। सी एल इधर दे दिया ना, सी एल इस पर नेगेटिव आ गया और इस पर कौन सा चार्ज आ जाएगा, इस पर चार्ज आ जाएगा पॉजिटिव। इसके बाद ना बड़े फेमस होते हैं ऑक्सो एसिड्स ऑफ फॉस्फोरस, मुझे बहुत लगता है ये आ सकते हैं, ठीक है। देखिए मेन एसिड होता है एक एसिड, फॉस्फोरिक एसिड, जिसका फॉर्मूला होता है H three P O four, एक ऑक्सीजन कम हो जाएगा तो फॉस्फोरस एसिड, एक और ऑक्सीजन कम हो जाएगा तो हाइपोफॉस्फोरस एसिड। स्ट्रक्चर बना दें, मैं यहाँ पर स्ट्रक्चर बना रहा हूँ। देखिए तीन एसिड आप लोगों ने पढ़े हैं, पहला फॉस्फोरिक एसिड, फिर है फॉस्फोरस एसिड, फिर है हाइपोफॉस्फोरस एसिड। तो स्ट्रक्चर कैसे बनेगा, P double bond O, O H, O H, O H, इसका structure P double bond O, H, O H, O H, P double bond O, H, H, O H. देखिए डबल बॉन्ड ओ तो लगना ही है, है ना। अब यहाँ पर जितने ओ एच बॉन्ड होते हैं ना वो उसकी बेसिसिटी होती है। जैसे इस पर तीन ओ एच बॉन्ड है तो ये ट्राई बेसिक एसिड है, यहाँ पर दो ओ एच बॉन्ड है तो ये डाई बेसिक एसिड है, यहाँ पर एक ओ एच बॉन्ड है तो ये मोनो बेसिक एसिड है। अब आपको कैसे पता चलेगा कितने ओ एच लगाने हैं, सिंपल बता रहा हूँ। जितने ऑक्सीजन है ना उसमें से एक ऑक्सीजन तो ऊपर चला जाएगा, एक ऑक्सीजन माइनस करके तीन ऑक्सीजन बचे, तीन ऑक्सीजन तीन हाइड्रोजन के साथ तीन ओ एच, तीन ऑक्सीजन है, एक ऑक्सीजन तो ऊपर चला गया, दो ऑक्सीजन बचे, दो ओ एच बॉन्ड। कितने ऑक्सीजन है भाई, अ, यहाँ पर क्या है, हम्म, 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 दो ऑक्सीजन है, एक ऑक्सीजन तो ऊपर ही बॉन्ड बना लेगा, एक ओ एच, इस तरह से बॉन्ड बन जाता है, ठीक है। इसके अलावा आपके पास क्या बनते हैं बेटा, हाइपोफॉस्फोरिक एसिड जिसका फॉर्मूला है H four P two O six, और एक है पायरोफॉस्फोरिक एसिड जिसका फॉर्मूला है H four P two O seven. Structure simple है। हाइपोफॉस्फोरिक, देखिए दो फॉस्फोरस है, ठीक है, ऐसे P double bond O double bond O, है ना, आपस में लिंक कर दो, इधर आएगा O H, O H, O H, O H, चार ओ एच बॉन्ड बन गए तो टेट्राबेसिक है। और पायरोफॉस्फोरिक एसिड जो इसका फॉर्मूला होता है H four P two O seven, ये पी ऑक्सीजन को बीच में चिपका दो, है ना, ऑक्सीजन बढ़ गया ना, बस बाकी तो सेम ही है पिछले वाले की तरह, ठीक है। इधर आएगा O H, O H, O H, देखिए थोड़ा टाइम लग सकता है बट ये बहुत ईजी है। आगे मूव करते हैं, मेटाफॉस्फोरिक एसिड जिसका फॉर्मूला होता है H P O three, H P O three, P double bond O double bond O O H. एक होता है साइक्लोमेटाफॉस्फोरिक एसिड जिसका फॉर्मूला होता है H P O three thrice, और एक होता है polymetaphosphoric acid H P O three N. मैं अगले उस पर इनके स्ट्रक्चर बना देता हूँ। देखिए एक तो है आपके पास क्या है? Metaphosphoric acid, H P O three, P double bond O double bond O O H, है ना। दूसरा है साइक्लो मेटा फॉस्फोरिक एसिड। क्या होता है साइक्लो मेटाफॉस्फोरिक एसिड भाई? H P O three thrice, है ना। तो तीन जगह पर ऑक्सीजन है और तीन जगह पर फॉस्फोरस है, कुछ ऐसे इनको लिंक कर दो पहले तो, ठीक है ना। और जहाँ पर फॉस्फोरस है ना, double bond O O H double bond O O H double bond O O H, देख लेना यही बनेगा, ठीक है। और एक आपके पास है poly meta phosphoric acid, poly meta phosphoric acid, इसमें क्या हो जाएगा बेटा? H P O three N, है ना, P double bond O P double bond O नहीं आएगा, इधर आ जाएगा ओ एच, फिर P double bond O, so on so on चलता चला जाएगा, इधर ओ एच इधर ओ एच, और इनके बीच में आ, इधर डबल बॉन्ड ओ, बीच में इनके आते जाएंगे ऑक्सीजन, और ये चेन इस तरह से लंबी चलती चली जाएगी। ये हमारा एच पी ओ थ्री बन गया, ठीक है। तो ये है बेटा जी हमारे पास polymeta phosphoric acid. Getting my point और नोट? मेरे हिसाब से तो क्लियर होगा भाई सबको, इस तरह से बनना है, क्लियर। और यहाँ पर हमारा p block इति समाप्तम, मेन मेन पॉइंट सब कुछ कवर कर दिए हैं। स्टिल कुछ भी डाउट्स हो कमेंट सेक्शन में बता देना, और रिक्वेस्ट करूँगा कि इसे आप अपने फ्रेंड्स के पास भी शेयर कर देना। थैंक यू सो मच, ख्याल रखिए, बहुत जल्द मिलते हैं। God bless you all, please take care.